हाय दोस्तों, क्या आपको नहीं लगता कि आज के टाइम में हम सब लोग एक लूजर की लाइफ जी रहे हैं? हमें जिंदगी में कुछ बड़ा करना है, लेकिन हम अपने कंफर्ट जोन को तोड़कर बाहर की दुनिया को फेस करने से डरते हैं। हमें जिंदगी में लव चाहिए, रोमांस चाहिए, लेकिन हम अपने पसंदीदा इंसान को सामने से जाकर हाय तक नहीं बोल सकते। हम हमेशा प्रॉब्लम को फेस करने से डरते रहते हैं, फ्यूचर को लेकर डरते रहते हैं, दुनिया के लोगों से डरते रहते हैं। हम इमोशनली इतने वीक है कि कोई एक इंसान बात न करे हम रोने लगते हैं। क्या आपको पता है आप एक लूजर की जिंदगी क्यों जी रहे हो? क्योंकि आपको लाइफ को जीने के रूल्स नहीं पता। आज मैं आपको बताने वाला हूं seven rules of life from seven most famous books. इस रूल्स को जानने के बाद आप अपने कंफर्ट जोन को छोड़कर सफलता पाने के लिए दुनिया में हर प्रॉब्लम्स को फेस करोगे। इस रूल्स को जानने के बाद आप अपने लाइफ में अच्छे रिलेशनशिप्स बिल्ड कर पाओगे, इवन लोग आपके साथ रिलेशनशिप बनाना चाहेंगे। इन रूल्स को जानने के बाद आप इमोशनली काफ़ी ज़्यादा स्ट्रांग हो जाओगे, आपको घंटा फर्क नहीं पड़ेगा कोई आए कोई जाए, एंड आपकी लाइफ काफ़ी ज़्यादा ईजी हो जाएगी। सो एक लूजर टू विनर बनना चाहते हो, इस video को एंड तक देखो। Rule number one, be proactive from seven habits of highly effective people. Imagine life एक बुक है जिसके पेजेस ब्लैंक हैं एंड आपको अपॉर्चुनिटी मिला है अपनी स्टोरी लिखने का। तो आप अपने स्टोरी में क्या लिखना चाहोगे? एक पर्सन जो लाइफ में कुछ भी उखाड़ नहीं पाया क्योंकि वो विक्टिम था अपने एनवायरनमेंट का, या फिर ये स्टोरी एक ऐसे पर्सन के बारे में बताएगी जो बिना डरे बिना झिझके एक्शंस लेता था। दोस्तों, बड़ा आसान है दूसरों को ब्लेम कर देना, अपने एनवायरनमेंट को ब्लेम कर देना कि मेरे हाथ में नहीं था, मेरी गलती नहीं है, मेरे पास रिसोर्सेज नहीं थे। लेकिन हमारी ज़िंदगी हमारे हाथ में है और इसे हम अपने तरीके से लिख सकते हैं। द प्रिंसिपल ऑफ ऑनरशिप कहता है कि हमें अपने लाइफ को अपने तरीके से लिखना चाहिए। प्रोएक्टिव पर्सन वो होते हैं जो एक्शंस लेते हैं, वो अपने लाइफ की रिस्पॉन्सिबिलिटी लेते हैं, वो अपने लाइफ की ऑनरशिप लेते हैं। प्रोएक्टिव पीपल ऐसे होते हैं जहां दूसरे लोग किसी चीज़ के बारे में सोच रहे हैं, वो कर रहे होते हैं। प्रोएक्टिव पीपल हमेशा ऐसे वर्ड्स यूज करते हैं, I will, I can, I prefer. Proactive बनने का सिंपली ये मतलब समझो कि आप अपनी ज़िंदगी को चेंज करने का भार उठाओ, आप अपनी ज़िंदगी को चेंज करने का ऑनरशिप उठाओ। No one can change your life. आपकी लाइफ में जो चेंजेस होंगे वो आप खुद करोगे। Rule number two, desire from think and grow rich. Imagine अगर मैं आपको बिना ऑक्सीजन वाले कमरे में बंद कर दूं तो आप किस तरह तड़पोगे, किस तरह छटपटाओगे ऑक्सीजन के लिए। हर सेकेंड आपका सांस लेना मुश्किल होता जाएगा, आप जिंदगी से दूर होते जाओगे और आपको सबसे ज़्यादा ज़रूरत होगी ऑक्सीजन की और आप उसके लिए कुछ भी करने के लिए तैयार रहोगे। जैसे आप ऑक्सीजन के लिए पागल होने वाले हो, जैसे आप ऑक्सीजन के लिए स्ट्रॉन्ग डिज़ायर दिखाने वाले हो, उसी तरह का पागलपन, उसी तरह का स्ट्रॉन्ग डिज़ायर आपको होना चाहिए जिस चीज़ को आप पाना चाहते हो उसके लिए। हम सब की ज़िंदगी में ना जो चीज़ हम चाहते हैं वो चीज़ हम चाहते हैं, वो चीज़ हमारी ज़रूरत नहीं है। मतलब ज़रूरत और चाहने में बहुत अंतर होता है। ज़रूरत वो चीज़ है जिस चीज़ के बिना हम रह नहीं सकते, जिस चीज़ के बिना हम पागल हो जाएंगे, और अगर कोई चीज़ आपकी ज़रूरत नहीं है तो वो चीज़ शायद आपको नहीं मिलेगी। हम सब चाहते हैं हम ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा सक्सेसफुल, बहुत ज़्यादा रिच बन जाएं, लेकिन हम बस चाहते हैं, वो बर्निंग डिज़ायर नहीं होती, वो पागलपना वाला नीड नहीं होता। अगर सफलता सांस लेने जितना ज़रूरी हो जाएगा आपके लिए तो तुरंत आपके थॉट्स एक्शंस में चेंज होंगे और रिजल्ट्स लाएंगे। अगर आप सच में कोई चीज़ पाना चाहोगे, एक स्ट्रॉन्ग डिज़ायर होगा आपके अंदर, तभी आप उस चीज़ को पा पाओगे। Point number three, how to create a good habit from atomic habits. Bad habits बहुत ही आसानी से हमारी ज़िंदगी में आ जाते हैं, लेकिन अगर हम गुड हैबिट्स को अपनी ज़िंदगी में लाना चाहें तो ये बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है हमारे लिए। लेकिन इसके लिए आप फोर स्टेप लॉ का इस्तेमाल कर सकते हो। किसी भी गुड हैबिट को अगर खुद के अंदर लाना चाहते हो, इस फोर स्टेप लॉ को समझ लो। Step number one, make it obvious. अपने दिमाग में दृढ़ निश्चय कर लो कि आपको यह हैबिट खुद के अंदर लाना है तो लाना है। सारा डिटेल्स नोट कर लो, कब से कर रहे हो, कहां कर रहे हो, कैसे होगा, नहीं होगा, ये सब। Second step, make it attractive. Means आप अपने हैबिट को कितना ज़्यादा अट्रैक्टिव दिखा सकते हो अपने माइंड को, वो करो। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल, अपने दिमाग को बार बार बताओ कि इसके कितने सारे बेनिफिट्स मिलेंगे आपकी ज़िंदगी में। अपने डिज़ायर के हिसाब से आप अपने हैबिट को अट्रैक्टिव बना सकते हो। जैसे फॉर एग्जांपल, अगर मुझे गिटार बजाना है एंड ये एक अच्छी हैबिट है जो कि मैं बिल्ड नहीं कर पा रहा हूँ, तो मैं अपने बगल में एक अच्छे खाने का सामान रख लूँगा जिसको बार बार मैं खाता रहूँगा और गिटार बजाता रहूँगा। इससे क्या होगा, बार बार मेरा मन करेगा ये करने का। थर्ड नंबर स्टेप है मेक इट ईजी. अपने हैबिट को जितना ज़्यादा ईजी बना सकते हो उतना ज़्यादा ईजी बना दो। अब एग्जाम्पल के लिए मैं ऑफिस से थका आ रहा हूँ एंड जो गिटार मुझे बजाना है वो मुझे मिले ही ना, मुझे मशक्क़त करना पड़े उसे ढूंढने के लिए, मैं ऑब्वियसली सो जाऊंगा। लेकिन अगर मैं ऑफिस से थका आ रहा हूँ और गिटार मेरे सामने रहेगा, मैं फ्रेश होकर गिटार बजाने जरूर बैठूंगा। तो अपने हैबिट को जितना ज़्यादा ईजी कर सकते हो उतना ज़्यादा आपका दिमाग जल्दी से एक्शन लेगा। वैसे जिन जिन अमेजिंग बुक का रेफरेंस मैं आपको दे रहा हूँ, ये सारे बुक्स आपकी लाइफ चेंज कर सकती हैं। इन सब का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, अगर आप चाहते हो तो उसे बाई कर सकते हो। Point number four, make it satisfying. जब आप अपने हैबिट को कंप्लीट कर लो, आपको कुछ रिवार्ड मिलना चाहिए। वो रिवार्ड डेली भी हो सकता है, वीकली भी हो सकता है, आप पर डिपेंड करता है। एंड जैसे ही आपको रिवार्ड दिखेगा, आपका दिमाग एक्ट करेगा। Rule number four, don't live in an illusion, from the book you are badass. बहुत से लोग ना इनएक्यूरेट सबकॉन्शियस बिलीव रखते हैं किसी चीज़ को लेकर। हम अक्सर ना अपने आसपास के लोगों की बातें सुनकर एंड अपने आसपास के लोगों को देखकर एक ऐसा बिलीव डेवलप कर लेते हैं ना जो कि बहुत ज़्यादा फेक होता है। एग्जाम्पल के लिए अगर किसी के मॉम डैड का डाइवोर्स उसके बचपन में हो जाता है तो उसके अंदर एक बिलीव डेवलप हो जाता है कि शादी से ना कुछ फ़ायदा नहीं होता, शादी सिर्फ आपको स्ट्रेस देती है। एग्जाम्पल के लिए अगर किसी के दोस्त को उसकी गर्लफ्रेंड चीट करती है तो उसके अंदर एक बिलीफ डेवलप हो जाता है कि गर्लफ्रेंड्स अक्सर चीट करती हैं। अक्सर लोग फॉल्स बिलीफ पर जी रहे होते हैं, वो अपने ड्रीम्स को फॉलो नहीं कर पाते क्योंकि वो सोचते हैं कि वो कैपेबल नहीं है उसके लिए। वो किसी लड़की को अप्रोच नहीं करते क्योंकि उन्हें लगता है कि वो रिजेक्ट हो जाएंगे। फॉल्स बिलीव के चलते आप खुद को होल्ड करके रखते हो और अपने लिमिट को पुश नहीं करना चाहते, एंड जिस वजह से आप अपने फुल पोटेंशियल तक नहीं पहुंच पाते। याद रखना, आपके अंदर जो फॉल्स बिलीव है ना, ये जो आपके अंदर मैं, मैं वाला कैरेक्टर है, ये जो ईगो है उसको है, यानी मैं फेल हो जाऊंगा, मैं बर्बाद हो जाऊंगा, मैं स्ट्रेस में हो जाऊंगा। ये जो ईगो है ना आपको रोक रहा है, इस ईगो को अगर आप खत्म कर लेते हो आपके सारे फॉल्स बिलीव्स भी खत्म हो जाएंगे। अरे क्या पता आप एकदम विनर हो जो कि लूजर की जिंदगी जी रहा है, आप एकदम badaass हो, आप एकदम खतरनाक हो, कि आपने खुद को दूसरों की नज़र से देखा है? अपने लिमिट्स को पुश करो और देखो फिर दुनिया में आप कैसे शाइन करते हो। Rule number five, live as if your father were dead, from the book the way of superior man. हम सब ना अपने फैमिली के तले दबे रहते हैं, हम सब ना हमारे फादर के एक्सपेक्टेशंस के तले दबे रहते हैं। हमें हमारी ज़िंदगी में वही करना पड़ता है जो हमारे फादर कहते हैं, हमारी फैमिली कहती है। लेकिन ये बुक कहता है कि आप अपने फादर के एक्सपेक्टेशंस को फुलफिल करना बंद करो और उस तरह ज़िंदगी जीना शुरू करो जैसे आप जीना चाहते हो। Live like your father were dead. Quote गलत है लेकिन इसका मतलब बहुत सही है। ये कहता है कि आप दुनिया के मोह माया से खुद को let go करो और आप जिंदगी में जो उखाड़ना चाहते हो ना उसके पीछे भागो, क्योंकि अगर आप ऐसी जिंदगी चाहते हो जिसमें आप एंजॉय कर पाओ, आप अपनी लाइफ खुलकर जी पाओ, तो वो जिंदगी आपकी चुनी हुई होगी तभी हो पाएगी। मेरे पिता भी चाहते हैं कि मैं गवर्नमेंट जॉब करूं, लेकिन मैंने अपना रास्ता खुद चुना एंड मैं यूट्यूब कर रहा हूं एंड मैं और सारी चीज़ें करूंगा जो मुझे खुशी देगी ज़िंदगी में। तो आप भी अपनी ज़िंदगी में वो चीज़ें कर सकते हो जो आपको खुशी दे, जो आपका पैशन हो। Rule number six, conceal your intentions from 48 laws of power. अगर आप ज़िंदगी में जीतना चाहते हो तो अपने इंटेंशंस को छुपाना सीखो। अगर आप अपने दिमाग में चल रहे हर इमोशंस के बारे में, हर डिटेल्स के बारे में एंड हर प्लान्स के बारे में लोगों को बता देते हो तो ये चीज़ आपको बहुत डाउन कर सकता है। आपको आपके दिमाग पर इतना ज़रूर कंट्रोल होना चाहिए कि आपको क्या बोलना है और क्या नहीं, क्या छुपाना है लोगों से और क्या बताना है। अपने प्लान्स, अपने इंटेंशंस, अपने नेक्स्ट मूव के बारे में किसी को कभी भी मत बताओ, क्योंकि दुश्मन कहीं भी छुपा बैठा हो सकता है। अगर आप एक सीक्रेट इंसान हो जो अपने सीक्रेट्स कहीं लीक नहीं करता, तो लोग आपको कभी कमज़ोर नहीं समझेंगे, लोग आपको मजबूत समझेंगे। एंड अगर आप अपने सारे सीक्रेट्स रिलीज कर देते हो, लोग आपको प्रेडिक्ट कर सकते हैं easily. Rule number seven, believe you can succeed and you will, from the book the magic of thinking big. जब आप बिलीव करते हो I can do it, आपका दिमाग सोचने लगता है कि मैं इसे कैसे कर सकता हूँ, how can I do it. Strong beliefs हमारे माइंड को ट्रिगर करता है रास्ता बनाने के लिए, वेज फाइंड करने के लिए। एंड सेकेंड, जब आप खुद के अंदर बिलीव करते हो, आपके अंदर कॉन्फिडेंस आता है। अगर आप खुद पर डाउट करते हो, आपका सबकॉन्शियस माइंड फेल हो जाता है उस चीज़ को पाने में, क्योंकि उसे लगता है कि ये सच में उस चीज़ को पाना नहीं चाहता है। A person is the product of his own thoughts. लेकिन जब आप सक्सेस कंडीशंस के बारे में ही सोचते हो, आपका दिमाग प्लान बनाता है, उसको एग्जीक्यूट करता है एंड सफलता भी दिलाता है। So think success, don't think failure. उसके बाद खुद को हमेशा रिमाइंड करवाते रहो कि आप बहुत ज़्यादा बेटर हो जितना आप खुद के बारे में सोचते हो। ये सिंपल बिलीव से कि आई कैन डू इट, आप देख लेना आप क्या-क्या कर सकते हो। तो ये है सेवन रूल्स ऑफ लाइफ, जिसको जानने के बाद ना आप ज़िंदगी में कुछ भी अचीव कर सकते हो। And this is not a kind of motivation जो मैं सिर्फ आपको दे रहा हूँ, ये चीज़ें मैं खुद के लाइफ में भी अप्लाई कर रहा हूँ। मैं आपका भाई हूँ, जो मैं करता हूँ अपने लाइफ में ऑनेस्टली मैं आपके साथ भी शेयर करता हूँ। आई होप आपको वीडियो पसंद आई है। पसंद आई है तो एक लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लें एंड वीडियो से अगर आपको वैल्यू मिला इस video को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Thanks for watching guys, love you all.